जय हिंद दोस्तों। So themes in Indian history NCERT की जो बुक्स हैं, डिस्कशन चल रहा है हमारा theme two kings farmers and towns पर हम बात कर रहे थे। और काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये 600 बीसीई से लेकर 600 एडी तक हम बात करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट में हमने काफ़ी कुछ डिस्कशन किया था इस चैप्टर से, जैसे हमने ईयरलीएस्ट स्टेट की बात की, महाजन पद को काफ़ी डिटेल में समझा और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप देखें तो सीडीएस में ऑलमोस्ट हर एक दो सालों को, हर एक दो सालों के गैप में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसी तरीके से सिविल सर्विसेज में भी काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो दो तीन बातें हैं यहाँ से जो आपको ध्यान में, आपके ध्यान में होनी चाहिए, बिकॉज देखिए हिस्ट्री फैक्चुअल है, तो जो सोलह महाजनपद हैं इनके कैपिटल्स आपके ध्यान में होने चाहिए। बहुत बार कैपिटल्स के साथ पेयरिंग पूछ ली जाती है। इसी तरीके से कुछ महाजनपद जो हैं जो गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी के साथ जुड़े हुए हैं, महावीर जैन जी के साथ, उनसे भी काफ़ी सारे सवाल पूछे जाते हैं। दोस्तों लैंग्वेज एंड स्क्रिप्ट, ये बॉक्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सी ए पी एफ में भी क्वेश्चन पूछा गया रिसेंटली और कई सारे एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखिए जब हम बात करते हैं अशोक के अभिलेखों की, अभिलेख क्या होते हैं, what is in an inscription. So पत्थर या किसी हार्ड मटेरियल में जब कोई राजा अपनी बात लिखवाते हैं तो वह इंस्क्रिप्शन होता है। और इसके पीछे का पर्पस काफ़ी आसानी से आप समझ सकते हैं। पर्पस तो यही होता होगा कि कई सालों तक जो बात कही जा रही है यहाँ पे वो ना मिटे। तो ज़्यादातर जो अभिलेख हैं ये प्राकृत भाषा में है। देखिए हम बात कर रहे हैं लैंग्वेज की, लैंग्वेज और स्क्रिप्ट काफ़ी अलग होते हैं आपस में। आ, सो असल में लैंग्वेज और स्क्रिप्ट के बीच फ़र्क होता है। सो दोस्तों आइए इस डिफरेंस को समझ लेते हैं। देखिए एक जो भाषा होती है, जो लैंग्वेज होती है, ये एक स्पोकन लैंग्वेज की बात की जाती है, यानी it is a method of communication, यानी एक अपनी बात को किसी और तक समझाने के लिए, पहुंचाने के लिए लैंग्वेज का प्रयोग किया जाता है। जबकि जो स्क्रिप्ट होती है ये क्या होती है, it is an it is a collection of characters, जिसका इस्तेमाल हम करते हैं एक या एक से ज़्यादा भाषा लिखने के लिए। तो ये बेसिकली आप कह सकते हैं कि जो कैरेक्टर्स का कलेक्शन है वो कहलाता है स्क्रिप्ट। तो जो ज़्यादातर अशोक के अभिलेख हैं ये किस भाषा में है, प्राकृत भाषा में। तो कई बार यही सवाल पूछ लिया जाता है कि जो ज़्यादातर अशोकन इंस्क्रिप्शन है ये किस लैंग्वेज में है, तो प्राकृत में। जबकि अगर हम बात करें नॉर्थ वेस्ट ऑफ सब कॉन्टिनेंट की, इनमें ये अरमेइक और ग्रीक लैंग्वेज में देखने को मिलेंगे। अरमेइक और ग्रीक, कई बार अरमेइक और ग्रीक मिला करके देखने को मिलते हैं, जिसे सारे कुना कहा जाता है। और जो ज़्यादातर प्राकृत इंस्क्रिप्शन है ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे गए हैं। अब यहाँ पे फोकस करिए, ज़्यादातर की बात की जा रही है, सभी की बात नहीं की जा रही है। तो वही बात है अगेन, स्क्रिप्ट और लैंग्वेज के बीच फ़र्क है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि जो इंस्क्रिप्शन है प्राकृत, प्राकृत लैंग्वेज वाले, उनकी क्या है, ब्राह्मी स्क्रिप्ट है। क्योंकि कई बार स्क्रिप्ट पूछ ली जाती है कि किस स्क्रिप्ट में अशोक के अभिलेख देखने को मिलते हैं, तो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में देखने को मिलते हैं। लेकिन जब नॉर्थ वेस्ट की बात करेंगे हम तो ये खरोष्ठी स्क्रिप्ट में देखने को मिलेंगे। इसी तरीके से अरमेइक और ग्रीक स्क्रिप्ट भी देखने को मिलते हैं अफगानिस्तान में।
दोस्तों इस क्वेश्चन को देखिए, रिसेंटली सीएपीएफ में पूछा गया है। अफगानिस्तान में जो अशोक के अभिलेख हैं ये किस स्क्रिप्ट में देखने को मिलते हैं? लैंग्वेज नहीं पूछा जा रहा, स्क्रिप्ट के बारे में पूछा जा रहा है। ब्राह्मी, शारदा, खरोष्टी या फिर ग्रीक अरमेइक। नाउ इस लास्ट लाइन को पढ़िए, the Aramaic and Greek script were used for inscription in Afghanistan. यानी अफगानिस्तान में किन स्क्रिप्ट का प्रयोग किया गया? अरमेइक और ग्रीक का। और ये क्वेश्चन यहीं से फ्रेम किया गया था C A P F twenty twenty two में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं NCERT के बॉक्सेस। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये सीडीएस में पूछा गया है। Ashokan inscription of Mansehra and Shahbaz Garhi are written in, यानी मानसेहरा और शहबाजगढ़ी में अशोकन इंस्क्रिप्शन किस भाषा में देखने को मिलेंगे? प्राकृत भाषा में खरोष्ठी स्क्रिप्ट में, प्राकृत भाषा में ब्राह्मी स्क्रिप्ट में, प्राकृत अरेमिक भाषा में ब्राह्मी स्क्रिप्ट में, अरेमिक भाषा में और खरोष्ठी स्क्रिप्ट में। दोस्तों ये लूसेंट की बुक है। थर्टींथ पॉइंट आप देख सकते हैं, मानसेहरा और शहबाजगढ़ी ये दोनों पाकिस्तान में है। यहाँ पे जो इंस्क्रिप्शन देखने को मिलेंगे ये खरोष्ठी स्क्रिप्ट में देखने को मिलेंगे। देखिए खरोष्ठी स्क्रिप्ट की बात की जा रही है, वैसी स्क्रिप्ट जो कि राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है। और जबकि अभी मैंने आपको बताया था सरेकुना के विषय में, बेसिकली ये ग्रीक और अरमाई का स्क्रिप्ट होता है, ये कांधार में देखने को मिलेगा जो कि अफगानिस्तान में है। तो दोनों बातें काफ़ी ज़रूरी हैं, ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में मानसेहरा और शहबाजगढ़ी में खरोष्ठी स्क्रिप्ट, जबकि अफगानिस्तान के कांधार प्रांत में सरेकुना इंस्क्रिप्शन देखने को मिलता है जो कि ग्रीक अरमाइक है। तो अभी आपको याद होगा सीएपीएफ वाले सवाल में अफगानिस्तान के बारे में पूछा गया था, तो हमने कौन सा आंसर टिक किया? ग्रीक और अरमेइक वाला। अगर पाकिस्तान के बारे में पूछा गया जो कि सीरियस वाले क्वेश्चन में पूछा गया, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? खरोष्ठी स्क्रिप्ट। तो ध्यान से समझ लीजिए, ऐसे सवाल बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं। सही आंसर होगा एरेमिक लैंग्वेज और खरोष्ठी स्क्रिप्ट। प्राकृत लैंग्वेज तो काफ़ी आसानी से एलिमिनेट कर सकते हैं, प्राकृत एरेमिक ऐसा कुछ नहीं है, केवल एरेमिक और खरोष्ठी। हालांकि ग्रीक एरेमिक होता तो, हालांकि ग्रीक एरेमिक होता तो अफगानिस्तान की बात की जाती, तो इनमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। दोस्तों आगे नो आगे बढ़ते हैं। I know ये थोड़ा टाइम टेकिंग हो गया, बट ये चीज़ें काफ़ी ज़रूरी हैं समझना, इनसे कई सारे सवाल पूछे गए हैं। वैसे तो अशोक के अभिलेखों से कई सारे सवाल पूछे गए हैं, तीस से भी ज़्यादा यूपीएससी के द्वारा, और ये काफ़ी फ्रीक्वेंट टॉपिक है और मैंने उन सभी सवालों को कवर कर दिया है C A P F twenty twenty two की एनालिसिस में, प्लेलिस्ट से जा कर के आप देख सकते हैं। तो लास्ट के लेक्चर में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया था, इसके बाद हमने मौर्याज के फाइंडिंग्स के बारे में बात की थी। देखिए अगर बात करें मगध के ग्रोथ की, तो मौर्यन एम्पायर के साथ ही मगध का ग्रोथ देखने को मिलता है। हालांकि आप अगर देखें तो मगध में सबसे पहले दूसरी डायनेस्टीज आती हैं, और ख़ास करके हर्यंक डायनेस्टी से शुरुआत होती है। बट मौर्य डायनेस्टी के बाद ये अपने बिल्कुल चरम पर होती है, बिल्कुल कल्मिनेशन पे होती है। खास करके अगर हम बात करें चंद्रगुप्त मौर्य की, जो फाउंडर होते हैं, ये अपना कंट्रोल अफगानिस्तान में नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट तक, बलूचिस्तान में भी देखने को मिलता है। और इनके जो ग्रैंडसन होते हैं अशोक, ये आर्ग्यूबली सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे फेमस रूलर हैं, क्योंकि ये one of the first king होते हैं जो कलिंगा को कंकर करते हैं, जो कि प्रेजेंट डे कोस्टल ओडिशा में है। इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि कलिंग, जो कलिंग युद्ध के नाम से काफ़ी प्रसिद्ध है, अशोक ने जो युद्ध लड़ा था 261 बीसीई का टाइम पीरियड था वो, तो वो कलिंग आज के डेट में प्रेजेंट डे ओडिशा में है। दोस्तों अगर बात करें कि मौर्यंस के बारे में हमें कैसे पता चलता है, तो हिस्टोरियन कई सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए। इनमें आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग तो है ही, मतलब जो चीज़ें अवशेष के रूप में मिलती हैं, खास करके स्कल्पचर, मूर्तियाँ वगैरह। और अगर कंटेम्पररी वर्क में बात करें तो जो मेगास्थनीज के अकाउंट्स हैं, जो कि ग्रीक एम्बेसडर होते हैं, ग्रीक एम्बेसडर होते हैं किनके, सेल्यूकस निकेटर के। ये नाम यहाँ पे नहीं दिया गया है इस पर्टिकुलर पॉइंट में, बट ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए, एग्जाम में पूछा जाता है। किनके दरबार में ये भेजे जाते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में ऑब्वियसली। तो कई बार यही सवाल पूछ लिया जाता है कि मेगास्थनीज किनके दरबार में आते हैं, तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। कई बार ऑप्शन में चंद्रगुप्त मौर्य के मौर्य की बजाय चंद्रगुप्त फर्स्ट दे दिया जाता है, तो वहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बिकॉज चंद्रगुप्त फर्स्ट जो है वो ऑब्वियसली गुप्त डायनेस्टी से हैं, जबकि ये मौर्य डायनेस्टी से हैं, दोनों में काफ़ी फ़र्क है। और एक और इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे नहीं बताया गया, बट अर्थशास्त्र को जो ओरिजिनल जो फाइंडिंग है वो आर समा शास्त्री के द्वारा डिस्कवर की गई है मॉडर्न डे में। ये नाम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बिकॉज हिस्ट्री इज़ लाइक आप कह सकते हैं ज़्यादातर चीज़ें यहाँ पे फैक्चुअल हैं। दोस्तों no doubt Ashoka first ruler होते हैं जो कि अपनी मैसेजेस को स्टोन सरफेसेस में लिखवाते हैं, जिन्हें हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं। और ख़ास करके जो मुख्य वजह होती है वो होती है धम्म को प्रोक्लेम करना। धम्म का मतलब धर्म होता है, और यहाँ पे किसी खास धर्म या जाति की बात नहीं की जाएगी, यहाँ पे बात की जाएगी टॉलरेंस की, पीस की, सोसाइटी में पीस किस तरीके से इस्टेब्लिश करना है, इन चीज़ों पर बात की जाएगी। और आपने अशोक के अभिलेख में जो इनके जो क्रमांक है इनके माध्यम से आपने ज़रूर पढ़ा होगा, जैसे रॉक एडिक्ट जो थर्टीन्थ नंबर है ये बात करता है कलिंग युद्ध की। इसी तरीके से बाकी के रॉक एडिक्ट जब आपने पढ़े हैं तो एक बात बिल्कुल स्पष्ट होती है कि यहाँ पे मैसेज काफ़ी क्लियर कट होता है अशोका के द्वारा कि सोसाइटी में पीस इस्टेब्लिश करना है और जो भी चीज़ें सोसाइटी की पीस को भंग करती हैं उन सभी चीज़ों का खिलाफ बात की गई है। तो ये बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या-क्या बातें हैं, जैसे रिस्पेक्ट करना एल्डर्स की, जेनरोसिटी रखना towards Brahmans and those who renounce worldly life. तो जो वैसे जिन्होंने वर्ल्डली लाइफ को रिनाउंस किया है उनके लिए श्रमण वर्ड यूज करते हैं, श्रमण या फिर आ, समन भी कहा जाता है, समन या श्रमण, संस्कृत में श्रमण कहेंगे, पाली प्राकृत भाषा में समन। तो श्रमण का मतलब क्या होता है ये मैं क्यों बता रहा हूँ, बिकॉज ये सिविल सर्विसेज में क्वेश्चन पूछा गया है। दोस्तों ये सवाल सिविल सर्विसेज 2020 का है। पेयर्स आपको दिए गए थे और करेक्टली मैच बताना था। तो परिव्राजक है जिन्हें रेनंसिएट और वांडरर कहा जा रहा है, दूसरा श्रमण है, तीसरा उपासक है जो ले फॉलोअर होते हैं बुद्धिज्म के, उन्हें उपासक कहा जाता है। श्रमण का कहा जा रहा है priest with a high status, तो ये ऑब्वियसली गलत है, बल्कि श्रमण का मतलब होता है रिनंसिएट या वांडरर, जो बेसिकली सत्य की तलाश में, जैसे अलग अलग इंडिया के कंटेक्स्ट में आप देखें तो बुद्धिज़्म, जैनिज़्म और आजीविका, इनके सेक्ट के जो जो स्टार्टर हैं उन्होंने उन्हें श्रमण कहा जाता है। तो ये बेसिकली रिनंसिएट होते हैं। बाकी के दोनों सही हैं। अगर आप केवल टू को ही एलिमिनेट करते तो आंसर तक पहुंच जाते, बिकॉज सभी ऑप्शन में टू था, तो वन एंड थ्री ओनली इसका सही आंसर है। परिव्राजक का मतलब रेनंसिएट है, ये भी सही है। श्रमण का मतलब ये गलत है। उपासक का मतलब ले फॉलोअर होता है बुद्धिज्म का। तो यही कुछ बातें हैं अशोक के अभिलेखों में शामिल। इसे हमने डिटेल में ऑलरेडी कवर भी किया है, रिस्पेक्ट रखना रिलीजन के लिए। इनफैक्ट ये सवाल भी सिविल सर्विसेज में पूछा गया आ, कि खा किस राजा के अभिलेख में ऐसी बात देखने को मिलती है कि जो अपनी धर्म की बहुत एक्सेसिव एंथुजियाज्म में बड़ाई करते हैं वो असल में अपने ही धर्म का नुकसान करते हैं। तो कुछ इस तरीके की बात भी अशोक के अभिलेखों में देखने को मिलती है। अगर बात करें एम्पायर को एडमिनिस्टर करने की तो पांच मेजर पॉलिटिकल सेंटर देखने को मिलते हैं। जो कैपिटल है वो पाटलिपुत्रा है। प्रोविंशियल सेंटर की बात करें तो तक्षशिला, उज्जैनी, तोसाली, स्वर्णगिरी, ये सभी चीज़ें हैं और ये सभी अशोक के अभिलेखों में मेंशन भी हैं। और अगर हम इन इंस्क्रिप्शन को समझें तो वही मैसेज है, देखिए अगेन वही बात कही गई है, सेम मैसेज आपको देखने को मिलेगा। चाहे आप बात कर लें नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस की पाकिस्तान की, या फिर आप बात कर लें आंध्र प्रदेश की, बिकॉज काफ़ी लार्ज एरिया में अशोक के अभिलेख देखने को मिलते हैं। और आपको नाम भी ध्यान होने चाहिए। अभी सिविल सर्विसेज 2022 में भी क्वेश्चन पूछा गया, आ, किस राज्य में कौन से अशोक के अभिलेख हैं, स्टेट दे दिया गया था, तो उन बातों को भी ध्यान रखिए। कई बार हमने उन सवालों को कवर किया है। आ, वैसे वो सवाल यहाँ से काफ़ी आसानी से आप कवर कर सकते थे। देखिए मैप काफ़ी ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये मैप, ध्यान से समझिए। कांधार की बात करें तो अफगानिस्तान में प्रेजेंट है, मानसेहरा और शहबाजगढ़ी पाकिस्तान में, तक्षशिला भी ऑब्वियसली पाकिस्तान में, और कालसी टोपरा, ये रीज़न आपको पता होना चाहिए, असल में उत्तराखंड में देखने को मिलेंगे। कलसी पर तो सवाल भी पूछा गया। उज्जैनी, सांची ये मध्य प्रदेश में। जौगोड़ा की बात करें या फिर कलिंगा की बात करें, ये दोनों उड़ीसा में। इनफैक्ट जौगोड़ा भी पूछा गया सिविल सर्विसेज 2022 में। तो चार नाम थे बेसिकली, एक कालसी था, दूसरा जौगोड़ा था और तीसरा येरागुड्डी था। तो ये आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगा।
तो इन इंपॉर्टेंट रीजन को ध्यान रखिए। दोस्तों हिस्टोरियंस बहुत बार हैरान होते हैं इस बात को लेकर के कि एक राजा के लिए इतनी बड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव को चलाना क्या पॉसिबल था। तो यही सब कुछ बातें हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है यह स्ट्रॉन्गेस्ट था उन एरियाज़ में जो कि कैपिटल के समीप होंगे। ऑब्वियसली ये बात बिल्कुल स्पष्ट है, because capital के सामने वाले रीजन को अच्छे तरीके से राजा देख रेख कर सकते हैं उनकी। और सेंटर को खास करके बहुत सावधानी से चुना गया था, जैसे तक्षशिला और उज्जैनी, ये दोनों ही important long distance trade route पर शामिल है। जब इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट में आप देखेंगे तो दोनों तक्षशिला और उज्जैनी देखने को मिलेंगे। और पॉसिबली ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी रहा हो क्योंकि कर्नाटक में कई सारे गोल्ड माइंस देखने को मिलते हैं। तो इन रास्तों, जैसे यहाँ पे आप नाम भी देख सकते हैं, सुवर्णगिरी का नाम देखने को मिलता है, यानी गोल्डन माउंटेन। दोस्तों कम्युनिकेशन की बात करें तो लैंड और रिवराइन दोनों तरीके से देखने को मिलेगा। तो अगर अभी, अगर कभी भी आपको ऐसा सवाल देखने को मिले कि मौर्यन एम्पायर के टाइम पे कम्युनिकेशन केवल लैंड से होता था, तो ये बातें हमेशा ही गलत होंगी। लॉजिकल रीजनिंग आप वहाँ पे लगा सकते हैं कि ऐसा होना ही पॉसिबल नहीं है। तो ये काफ़ी वाइटल था, काफ़ी इंपॉर्टेंट था एम्पायर के एग्जिस्टेंस के लिए, because communication काफ़ी ज़रूरी थी। और प्रोविंस से लेकर सेंटर तक की जो जर्नी है ये बहुत टाइम लगता, बहुत जैसे वीक वगैरह लग जाते थे अगर मंथ नहीं तो, तो जर्नी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा टाइम टेकिंग होती थी। दोस्तों मेगास्थनीज जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आते हैं, इनके द्वारा कई सारी कमेटी भी, कमेटियों का जिक्र किया जाता है। जैसे अगर हम बात करें नेवी के लिए अलग कमेटी देखने को मिलेगी, ट्रांसपोर्ट प्रोविज़न के लिए अलग से, थर्ड फुट सोल्जर के लिए, फोर्थ हॉर्सेज के लिए, इस तरीके से अलग-अलग कामों के लिए अलग-अलग कमिटीज़ देखने को मिलती थी। अशोक जो है ये ट्राई करते हैं कि जो धम्मा वाली बात है, धम्मा को प्रोपगेट करना है और एम्पायर को एक साथ जोड़े रखना है। और ख़ास करके यहाँ पे यूनिवर्सली एप्लीकेबल प्रिंसिपल्स जो धम्मा थी उसी के प्रचार प्रसार की बात की गई है। और इसके लिए अलग से ऑफिसर भी अपॉइंट किए जाते थे जिन्हें धम्म महामत कहते थे। बेसिकली ये महामंत्री से रिलेटेड कोई वर्ड होगा जो मैसेज ऑफ धम्मा को स्प्रेड करने का काम करते थे। इसी प्रमुख काम के लिए इन्हें अपॉइंट किया गया था किंग के द्वारा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। आने वाले वीडियो में हम अन्य ऑफिसर के बारे में भी समझेंगे। इसके बाद समुद्रगुप्त की बात करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से तो कई सारे सवाल पूछे गए हैं। और इसके बाद हम बात करेंगे किस तरीके से चेंजिंग कंट्री साइड देखने को मिलता है, अलग-अलग ऑफिसर के बारे में समझेंगे, अलग-अलग टर्म्स भी देखेंगे। सो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, History Playlist ज़रूर देखें क्योंकि कई सारी चीज़ें हमने वहाँ पे भी कवर की हैं History से संबंधित, काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज़ है वो। धन्यवाद।